हेलो दोस्तों, BDKDian फील इंडियन, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि जो लोग कहीं भी कोचिंग नहीं पढ़ते हैं, क्या मतलब भैया साइंस साइड वाले बच्चे के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो इंग्लिश और हिंदी बायोलॉजी सब पे ध्यान दे पाए, पहली बात। दूसरी बात यह भी है, लॉकडाउन में आदमी का पैसा हो गया खत्म, इतना पैसा भी नहीं है कि वो इंग्लिश के ट्यूशन को पढ़ पाए और उसमें खर्च कर पाए। तो सीधी सी बात यह है, हमने आपसे वादा किया था कि सारे के सारे चैप्टर आपको चैप्टर वाइज सारी इंपॉर्टेंट चीजें कराई जाएंगी। उसी सीरीज में पहला ये चैप्टर माई हेवन, भैया माई माने मेरा, हेवन माने स्वर्ग, यानी मेरा स्वर्ग। किसने दिया है? आर एन टैगोर, यानी रविंद्र नाथ टैगोर ने। ठीक है, तो भैया कौन सी पोएम मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लीजिए, मोस्ट वांटेड कह दीजिए, मोस्ट दबंग कह दीजिए, मोस्ट रेडी कह दीजिए, मोस्ट सुल्तान, मोस्ट प्रेम रतन धन पायो, मोस्ट सलमान खान, जो कह लो वो सब बढ़िया है। 2021 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पोएम माई हेवन किसने लिखी है? रविंद्रनाथ टैगोर ने। पहले हम इस पोएम के बारे में आपको बताएंगे, central idea पीछे लिखा हुआ है, इस तरीके से आपके साथ साथ में नोट्स भी बनते जाएंगे, कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है, कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं है, पूरी मदद आपकी करेंगे। और डेली डेली आने वाले टाइम में, जैसे हमने इस महीने में 300 वीडियो का टारगेट बनाया, अभी कुछ लोग कह रहे हैं यार अभी तो 10 नहीं आ पाई, उसकी टेंशन ना लो, हम लोग उस टाइप के खिलाड़ी हैं, एक ओवर में 20-20 रन मार देते हैं, परेशान ना हो कतई भी। खैर फिलहाल हम लोग पहले इसके बारे में आपको बताते हैं। भैया देखिए सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, इस पोएम को बताने से पहले एक छोटी सी कहानी सुनाते हैं। एक बार हम यहां से दिल्ली जा रहे थे, बहुत ध्यान से सुनिए, मेरी कहानी उसी से कनेक्ट हो जाती है। एक बार हम यहां से दिल्ली जा रहे थे, तो जब दिल्ली जा रहे थे तो मेरा एक बहुत पुराना दोस्त, लगभग 12-15 साल पुराना दोस्त हमें मिला, और वो दोस्त मुस्लिम था। अब वो मेरे पड़ोस में आके बैठ गया, हम लोग बात चलने लगी, बहुत बढ़िया। हम तो देखिए उदासीन आदमी है, हिंदू हो मुस्लिम हो, कोई मेरे पर फर्क नहीं पड़ता। तो हुआ कि मेरे पड़ोस में आके वो बैठ गया और बात करने लगा, लेकिन जो उस बस का ड्राइवर था वो थोड़ा तिलक लग लगा के थोड़ा नहीं हिंदूवादी टाइप लोग होते जलवा काटने वाले, उस टाइप का था। अब हुआ क्या, आगे कुछ बकरियां वगैरह, बकरी, बकरी वगैरह आ गई। तो जब बकरियां आ गई तो उसने क्या किया, अब क्या मालूम वो बकरियां किसकी थी, लेकिन उन्होंने, उसने क्या किया, मुस्लिमों को गाली देनी शुरू कर दी। अब देखिए आप, वो लड़का मेरे पड़ोस में बैठा हुआ, वो हमें देख रहा, हम उसे देख रहा, हम उससे कुछ नहीं कह पा रहे, वो हमसे कुछ नहीं क्यों पा-, कह पा रहा। क्यों? क्या उसका देश नहीं है? क्या हमारा देश नहीं है? सबका देश है। और ये जो बीच बीच में नहीं आदमी किसी को गालियां देने लगता है, किसी का बुरा करने लगता है, इन सबको दूर करने की उन्होंने कोशिश की है और तब उन्होंने कहा मेरा देश बन पाएगा स्वर्ग। इस पोएम में वो अपने देश के बारे में, अपने देश को, भैया किसी महान व्यक्ति ने कहा है, महान लोग, अच्छे लोग कभी स्वर्ग में नहीं जाते, बल्कि वो जहां रहते हैं वहीं स्वर्ग बना देते हैं। तो आज इस पोएम के माध्यम से हम लोग भी अपने देश को स्वर्ग बनाने की कोशिश करेंगे। कैसे बनाएंगे भाई लोग, आइए देखते हैं। सबसे पहले तो सबसे बड़ी दिक्कत जाति।
कास्ट, हम हिंदू हैं, ये मुस्लिम है, हम ठाकुर हैं, ये पंडित है, वो बनिया है, ये है, वो है, दुनिया भर का व्यक्ति को समझा दिया जाता है और व्यक्ति आपस में भेदभाव करने लगता है। हम इनके यहाँ नहीं खाएंगे, हम उनके यहाँ नहीं खाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। इन सब चीज़ों से आदमी अपने काम पे फोकस छोड़ के, मान लिया आपको एक बहुत बड़ा टेंडर मिला, आपने क्या किया, अगर उसकी जाति नहीं सही, बोले हम इसके साथ में काम नहीं करेंगे, अपने काम का फोकस छोड़ के इधर उधर की बातों में पड़ जाता है। तो रविंद्रनाथ टैगोर चाहते हैं कि कोई धर्म ना हो, सिर्फ एक धर्म हो। कौन सा धर्म? हम भारतीय हैं। कोई भी कास्ट ना हो, कोई भी जाति ना हो, हम भारतीय हैं। तब हम कह पाएंगे कि हम जो है एक अच्छे समाज में रह रहे हैं और हमारा जो समाज है वो बिल्कुल स्वर्ग की तरह है। हर आदमी एक दूसरे की मदद करे, हर आदमी एक दूसरे का सम्मान करे, लोग एक साथ मिलकर आगे बढ़ें। आपने कहानी सुनी होगी लकड़ी वाली, अकेली लकड़ी दी सबने तोड़ दिया, इकट्ठी दी कोई नहीं तोड़ पाया। यानी सब लोग मिल के चलेंगे तो हमारा देश अपने आप स्वर्ग के जैसा हो जाएगा। आइए आप इसका central idea भी यहाँ पे लिखा हुआ है, central idea आपको लिखा देते हैं, इसकी हिंदी बता देते हैं। आप बाकायदा एक रजिस्टर बना लें और उस पर आराम से नोट करते रहें। जब आप यहाँ पर जो लोग यहाँ हमसे पढ़ते हैं, जो नहीं पढ़ते हैं उनके लिए फ्री सुविधा है, जो पढ़ते हैं उनके लिए भी फ्री ही है, लेकिन उन्हें एक सुविधा और भी मिलेगी, उन लोगों को यहाँ पे टेस्ट भी देने को मिलेगा। क्या मतलब, जैसे चार वीडियो इकट्ठी हो गई, चार वीडियोस का टेस्ट ले लिया, आराम से आपकी साथ साथ तैयारी भी होती रहेगी और इस तरीके से ये सब्जेक्ट भी आपका कहीं कोने में नहीं जाएगा। हम हर बार एक ही बात कह रहे हैं, आप सबको संतुष्ट नहीं कर सकते। कुछ लोगों को मेरी ये बात खराब लग रही होगी कि क्यों ये फ्री में पढ़ा रहे हैं। भैया हमने पहले भी कहा, यहाँ जो भी मिलेगा इस चैनल पे वो फ्री मिलेगा। ये नहीं हम आपके दो वीडियो बनाएं उसके बाद हम कहते हैं पेड क्लासेस होंगी या पैसे पड़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं, बिल्कुल फ्री है। और एक मेरी बात और भी है, कोई देखे ना देखे मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक बच्चे ने भी अगर ये वीडियो देख ली, मेरा काम हो गया। इधर देखिए, <coughs> तो जो इन्होंने कहा है देश अच्छा बनाना चाहते हैं, वही लिखा है। बहुत आराम से आप लिख भी सकते हैं। हम जब साइड में जाएं ऐसे करके स्क्रीनशॉट लीजिएगा, वो स्क्रीनशॉट आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। आराम से रजिस्टर पे नोट कर लीजिएगा और बिल्कुल याद कर लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक, बायोलॉजी के टॉपिक चैप्टर वाइज नहीं पढ़ाएंगे। क्या करेंगे, चैप्टर वाइज पढ़ाने की जगह टॉपिक वाइज पढ़ाएंगे। जो इंपॉर्टेंट टॉपिक लॉन्ग में आता है, एक दिन में एक टॉपिक कवर कर दिया। इस तरीके से जब आप सुनेंगे सारी बातें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो आइए देखते हैं, टाइम को खराब बिल्कुल नहीं करते हैं। The poem my heaven is very famous poem of Rabindranath Tagore. यानी the poem का मतलब ये कविता, माई हेवन ये जो इसका नाम है मेरा स्वर्ग, is very famous poem of Rabindranath Tagore. इस माने है वेरी फेमस का मतलब बहुत ही मशहूर, पोएम ऑफ रविंद्रनाथ टैगोर किसकी है? रविंद्रनाथ टैगोर की। वीडियो बनाने से पहले एक बात आपको और भी बता दे रहे हैं, हम कोई इंग्लिश के मास्टर नहीं हैं, हम जो भी काम करते हैं सिर्फ अपने बच्चों के लिए करते हैं, तो इसलिए अपनी तरफ से हम हंड्रेड परसेंट आपको देंगे, आप भी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट दें, बिल्कुल समस्या नहीं होगी, बहुत ही आराम से मामला चल जाएगा। ठीक है, The poem My Heaven is very famous poem of Rabindranath Tagore, यानी ये बहुत ही मशहूर पोएम है किसकी? रविंद्रनाथ टैगोर की। This poem has been taken, इस कविता को लिया गया है Tagore's famous book Gitanjali. Tagore की एक बहुत ही फेमस बुक है गीतांजलि, उससे इस पोएम को लिया गया है, ठीक है। इन दिस पोएम, इस कविता में द पोएट एक्सप्रेसेस, वो व्यक्त करता है हिज डीप लव, हिज माने उसका, डीप माने गहरा, लव माने प्यार, अपना गहरा प्यार व्यक्त करता है फॉर हिज कंट्री, अपने देश के लिए। देखिए वही बात आ गई है, कोई कितना भी गद्दार हो, कुछ भी हो, लेकिन जब देश की बात आती है तो हम भारतीय हैं, हम सब एक हैं। आपने देखा होगा सेना, सेना के कभी जवान वगैरह हमारे शहीद होते हैं तो हम लोग सब लोग मिल के एक साथ सपोर्ट करते हैं। तो ये लेखक भी यही पे चाह रहा कि हम लोग मिल के सपोर्ट करें, मिल के सामने आएं और भारत को एक नई ताकत बनाएं, जो आप इस समय हम लोग देख भी रहे हैं, भारत बहुत तेजी से विश्व लेवल पे काम कर रहा है और हम लोग लोगों की नजर में आ रहे हैं, ठीक है। तो इधर देखिए, in this poem the poet expresses his deep love for his country, अपने देश के लिए प्यार को बताता है। ही इज नॉट हैप्पी, वो खुश नहीं है, at the present condition of his country, जो वर्तमान स्थिति है जिस समय उन्होंने ये लिखी वगैरह है, वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। क्यों नहीं खुश है? देखिए, so he prays to God to make his country a place, यानी सो ही प्रेज मतलब वो प्रार्थना करता है, टू गॉड मतलब भगवान से, टू मेक हिज कंट्री, देश को बना दे कैसा, a place where there is no fear, एक ऐसा स्थान, वेयर माने जहां, देयर इज नो फियर, कोई भी डर ना हो, and the mind of the people is free from caste, और कास्ट, रिलीजन्स एंड लैंग्वेजेस। वो हिंदी बोलता है, वो बंगला बोलता है, वो पंजाबी बोलता है, ये बोलता है, वो बोलता है। लोगों के दिमाग में खुरापात भरी हुई है। हम हिंदू हैं, वो मुस्लिम है, वो सिख है, वो ईसाई है, दुनिया भर की बातें भरी हुई हैं। कास्ट जाति, रिलीजन धर्म, लैंग्वेजेस का मतलब भाषाएं। उसके बाद ही वांट्स, वो चाहता है that his countryman should be honest and progressive, यानी वो चाहता है उसके देश के जो व्यक्ति हैं कैसे हों, शुड मतलब होने चाहिए, बी ऑनेस्ट मतलब ईमानदार, जो एक दूसरे की मदद करें, एंड प्रोग्रेसिव यानी लगातार अच्छी सोच रखने वाले। जैसे पुराने जमाने में सती प्रथा चलती थी, औरतों को जिंदा जला दिया जाता था, औरतों को पढ़ने नहीं भेजा जाता था। इस तरीके की चीजों से ही वो परेशान है कि जो घटिया टाइप की प्रथाएं हैं, जो हम लोग सोच के बैठे हुए हैं, ये जाति है, ये वो है, जाति प्रथा है, ये है वो है, तो इन सबसे अलग होके वो क्या कहता है, बी ऑनेस्ट एंड प्रोग्रेसिव। केवल दो ही चीजें होने चाहिए, हम ईमानदार होने चाहिए और लगातार प्रगतिशील होने चाहिए, प्रोग्रेसिव, जिंदगी में आगे बढ़िए। दो बातें होती हैं, एक होती धर्मनिरपेक्ष और एक होती है सांप्रदायिक।
धर्मनिरपेक्ष और एक होती है सांप्रदायिक। धर्मनिरपेक्ष का मतलब उदासीन, बाबा किसी से कोई मतलब नहीं, और सांप्रदायिक का मतलब फ्री फंड में भड़का रहे लोगों को, हम हिंदू हैं, हम हिंदू हैं, हम हिंदू, हम मुस्लिम, हम मुस्लिम, फ्री में भड़का रहे। तो सांप्रदायिक का मतलब होता है एक किसी विशेष धर्म की तरफ ध्यान देना, और धर्मनिरपेक्ष मतलब उदासीन, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये दुनिया अपनी भाई है, सब अपने भाई हैं, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया सुना होगा। खैर आखिरी में सो ही वांट्स, अतः वो चाहता है, टू सी माने देखना, his country as beautiful as heaven, बिल्कुल ऐसे देखना, इतना सुंदर देखना चाहता है जैसा कि स्वर्ग होता है। स्वर्ग भाई लोग ना हमने देखा है ना आपने देखा है, बस सुना है कि स्वर्ग में अप्सराएं डांस करती हैं, स्वर्ग बहुत अच्छा होता है, किसी को कोई समस्या नहीं होती है, मरने के बाद की कोई गारंटी नहीं है कि जाना है कि नहीं जाना है। हर पतंग को पता है हमें कचरे में जाना है, उससे पहले हमें आसमान छू के दिखाना। वो स्वर्ग में जब जाएंगे तो जाएंगे, लेकिन अगर यहीं पे इतनी मेहनत कर लें तो यहीं स्वर्ग बन जाएगा, और ऊपर वाला भी कहेगा ये व्यक्ति अच्छा है, इसने वहां स्वर्ग बनाया तो इसे यहां भी स्वर्ग दिया जाए। आइए मिलकर अपने देश को स्वर्ग बनाएं। और ये central idea आप याद करिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाकायदा एक कॉपी बनाइए, रजिस्टर बनाइए, उस पर नोट करिए। इसी तरीके के लगातार पूरे वीडियो आपको, हमने पहले भी कहा, इस तरीके का यहाँ कुछ नहीं कि दो वीडियो बनाई फिर पेड क्लास हो गया, कुछ नहीं। पूरी वीडियो प्लेलिस्ट वाइज आपको मिलेगी, आराम से देखिए, सुकून से नोट करिए। एक एक दो दो जब इकट्ठी हो जाएंगी, दो दो चार चार वीडियोस का टेस्ट ले लेंगे। जो लोग यहाँ पढ़ते हैं, जो नहीं पढ़ते हैं वो देख रहे हैं तो कोई बात नहीं भैया, आराम से आप हमें पहचानिए, वीडियो के माध्यम से हम आपको पहचानते हैं, वीडियो के माध्यम से। और फिलहाल मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए central idea या फिर इसी के कंप्रीहेंशंस वगैरह के साथ, स्टैंजास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।